में अनू स्वागत करती हूँ आप सब कपने यूट्यूब छैनल पर तो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले ही बहुत सुन्दर ड्रेल्स कानजी की जो कि बहुत प्यारी है बहुत अच्छी है और बने के बाद बहुत ही जादा सुन्दर लगती है और अगर आपको वीडियो प तो इसका मैं मेजरमेंट बता देती हूँ यह लिए मैंने 10 बाई 10 का फैबरिक टेन बाई 10 का फैबरिक है यह 10 इंच लंबा है और 10 इंच चोड़ा है अभी मैं क्या करती हूँ मैं इसको करूंगी फोल्ड इस तरह सी फोल्ड करने के बाद मैं इसको करूंगी इस तरह से फोल्ड ठीक है यह देखिए चार फोल्ड की है मैंने इसके और यहां से देखिए यह साइट से खुला हुआ है और अभी मैं क्या करने वाली हूं देखिए यहां से मैं निशान लगा लूँगा यह देखिए 5 इंच बैठ रहे है तो यहां पर सारे में ही मुझे 5 5 इंच पे मांक कर लेना है इस तरह से इस तरह से पांच-पांच इंच पे मांक कर लूँगे ठीक है तो यहाँ पर एक सर्कल जैसा हमारा बन जाएगा इसी तरह से और अभी मैं इसे कट कर लूँगी सर्कल को तो इसको मैंने पेपर पेश्टिंग नहीं है पेश्टिंग है जो की मार्केट में मिलती है अराम से उसके उपर पेश्ट किया है फैवरिक को कर लेती है इसको आराम से यह कट हो गया हमारा ठीक है अब भी मैं क्या करने वाली हूँ यहाँ पर लूब लगाँगी मैं एक एक इंची का निशान यह हमारा कमर का निशान होगा यह भी हमें राउंड राउंड ही कट करना है यह देखिए इस तरह से इसी तरह से यहां पर ही कट कर लेना है यह देखिए यह कट हो गया है ठीक है और अभी मैं क्या करूँगी यहां पर लिया है मैंने एक अस्तर का फैबरिक और इसके नीचे रखूंगी इसे अस्तर को और साइड में कट करूँगी कट करना है मुझे यह तो देखिए फ्रेंट मैंने यह कट कर लिया है अस्तर का फैबरिक भी अभी मैं इसके चारोड राउंड राउंड सिलाई लगा लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ तो देखिए फ्रेंट मैंने साइड से इसको लॉक कर दिया है साइड से मैंने लगा दी और अब इमेरा कट्रोगा है यहां से भी मैं किया करने वाली हूँ है यहां पर यहां पर यह टीशू रीवन है इस से में हां पर लॉक कर लूंगी इसको फिर आपको दिखाती हूँ तो देखिए फ्रेंट्स यहां पर मैने निशान लगाकि सलाई कर लिया और यहां से लॉग भी कर लिया सब तो अभी मैं क्या करूँगे मैंने लिआ है यह पट्टियां और मैंने लिये हैं इसकती एक एक एंच एक्सट्र हैario के सुल्सक्राइब नीने नाया है किकी एक एक इंच एक एक श्लिक एकां स्थे एक एक छिए लिए है और सचोबीर चुणनट में भरी अपने, दिखेंné, अन्हों प्रेट घेखा तो लिए गृद तिन तो को दो हम लिए prepared की चुणनट में मैंने क्या गिया मैंने हीहां पर भी इस्टीच करके सिलाई कर लिये ताकि हमारा बंद हो जए उigent से भी स्टीच कर दिया ताकि बंद हो जए अब भी मैं एक्ट्रा फैबरिक को कट कर दूंगी और यहीहां से लॉक नपश ज्यादा जरूरी है गाइस क्योंकि नहीं तो फिर न आपकी फ्रिल खड़ी खड़ी रहेगी उसके उपर आप कोई भी डिजाइन बनाएंगे तो वो डिजाइन आपका अच्छे से शोर नहीं हो पाएगा ठेक है तो मैं इसको कट करती हूँ बैले तो देखे फ्रेंड्स मैंने कट कर लिया अभी मैं क्या करूँगी मैंने लिए एक औरे पट्टी और इसकी चोड़ाई लगबग दो इंची है एक मैं दिखाती हूँ आपको यह इसकी चोड़ाई लगबग दाई इंची है दाई पौने तीन इंची चोड़ाई आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हूँ अभी मैं क्या करूँगी इसको फोल्ट करना है इस तरह से और यहाँ पर उल्टा रखना है इसको उल्टा रखकर यहाँ पर अटेच कर देना बाहर की साइड इस तरह से रखके यहाँ पर अटेच कर देना चारोड मैं अटेच करती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ तो देखे फ्रेंड्स यह मेरी पाइपिन लग गई है और देख और सीधा करने के बाद इसको पट्टी को इधर रखके इस तरह से पल्टूंगी और इसके साथ में इस तरह से डोरी अटेच करते हुए यहाँ पर एक सिलाई लगा दूँगी चादूंगी देखे फ्रेंड्स हमने यहाँ पर भी सिलाई लगा ली है और अभी मैं क्या अर्वं करने इस तरह से इनद्ड करने हैं और यह कह ने बता 20 बाना आप यहाँ इवले फ्लावर्स मैंने हनानी कैसे टोenary była टीके अधर हनाते हुंकि मैं बहुत ही आसान तो सबसे पहले मैंगि यह साया प्लयाना ने करके हैं है और लो कलरका और चतार सा सरकर बापक पाउन सबस्क्राइब अब्सक्राइब हो अर्ष और इससे वी बना लेना है ऑचिर से यह open है हिस्सा इधर हम सूई धागे के help से इस तरह से कच्चा-ठाकता लगा लेगी यह देखिए इस तरह से ठीक है इस तरह से ठीक है । और इसी तरह से मैं सारी leaves बना कर कर डूंगी पिरानी प्रणान प्रावर्स तो मैं पहले बना लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ तो देखें guys, यह मैंने बलीफ्स बना ली हैं सारी, और इसको ना मैंने tight करके खीचा और इस तरह से एक flower जैसा बन गया, ठीकें, यहाँ पर इसको tight करके खीचो गया आप तो एक flower जैसा बन जाएगा, और आप इहाँ पर यह देखें गांट लगा दिजीगा इस तरह से करके, तो यह फ्लावर बन जाए गए आप आप इसे साटन का भी बना सकते हूँ और आप इसे नेट का भी बना सकते हूँ आप इसे कपड़े का भी बना सकते हूँ आप टोटल आपके उपर डिपेंट करता है कि आप इसे कैसा बनाना चाहते हूँ तो कि इसे बनाने में कोई ज़् किन तरह का यह लिया है सरकल और इस तरह का मति लिया तो यह आराम से हो जाएगा ठीक है यहाँ पर यह हो जाएगा तो अभी हम इसे सूखने देते हैं तब तक हम आगे का काम कर लेते हैं तो देखिए फ्रेंड्स जब तक हम इने सैट कर लेते हैं और इने लगाने का तरीका बता देते हैं लगाने कैसे हैं मेंको फ्लावर तो यह फ्लावर मेंको लगाने ऐसे यहाँ पर दूर दूर ऐसे करके थोड़ा थोड़ा दूर करके ऐसे फ्लावर लगाऊंगी मैं यहाँ पर सारे में इस तरह से तो आप देख लेजेगा आपको किस तरह से लगाने वैसे मुझे यह ऐसे ही लगाने हैं हैं और शूह मेरी गरण हो चुके तो मुझे यहाँ पर पेष्ट गए laser पर लगा नहीं दो Arabia नहीं आप इनको पहले से ही सेट करके रखी कि आपको यह लगाने कहां पर है ठीक है तो इस तरह से मैं लगाऊंगी इनको सारों को इसी तरह से आपको लगा लेना है सारे में पहले लगाती हूं जल्दी यह हमारा तयार हो चुका है अब ही हमें बनानी है चोली इनकी तो चोली भी बनाना देख लेते हैं कैसे बनानी है तो दोस्तों यहां पर न मैं छोटी-छोटी से बीट्स भी लगा दूँगे बीस में लेकिन पहले मैं चोली बता देती हूं आपको चोली कैसे करनी है तो यह लिए मैंने फैबरिक यह लिए मैंने साटन का फैबरिक और इसकी मैं लंबाई बता दीती हूं क्योंकि हम 4 से 5 एक काऩे के ये बना रहे हैं तो इसके लिए हमने चोली की लंबाई ली है 11 इंच 11 इंच लंबा है और 2.5 इंच चोड़ा है तो अब है दोटना क्या है है हमें इस तरह से करनी है कि Stitch ऐसे करो करें है हमें यहां साथ से स्टीच कर लेना है और उसके उपर ये वाली लैस लगा देगी है. तो पहले हम इतना काम करती हू vinegar फिर आपको दिखाती हूं. तो guys देखिए हमने यहांपर लैस लगा लिए. मैं यह वाली लैस लगाना चाहती थी यहां पर side में बट ये लैस मेंगी थोड़ी सी कम रह गई. और कम-les लगा कर कोई फयादा नहीं था अच्छी नहीं लगती ना फिर फोड़ा सा piece रह जाता तो अच्छा नहीं लगता इसलिए मैंने वो नहीं लगता सेम कलर की मैं पड़ा छोटी last ती तो मैंने वो लगा दी और इसको मैं दो दयार हो चुकी है, यहाँ पर देखिए मैंने इस लाई लगाई थी, और यह डोरी है, इसको पेंनाने के लिए आपको इस तरह से पेंनाना है, उपने गुड़ू को, मतलब लटडू अपाल जी को और इस तरह से पीछे से बान देना है तो अभी मैं यहाँ पर स्टोंस और लगा देती हूँ, सारे में फिर दिखाती हूँ आपको तो देखें फ्रेंड्स इसके उपर मैंने यह स्टोंस लगा लिये हैं, यह मेरे पास थे तो उमीद करती हूँ, आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो अगर थोड़ी सी भी पसंद आई हूँ, तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जयों कीजिएगे विद बैल बटन, इसे मेरे आने वाली हर वीडियो के नॉटिक्विशन आदी आदी आदी